नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताऊंगा कि बैंक ट्रांसफ़र आप कैसे कर सकते हैं। धानी वॉलेट का जो बैलेंस होता है बैंक में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं। तो नीचे देखिए तीन ऑप्शन दिख रहे हैं आपको, transfer to bank, send money और रिक्वेस्ट का। तो बैंक ट्रांसफ़र वाले पे क्लिक कर दीजिए और ये जो जर्नल बैलेंस है ये आपके बैंक में ट्रांसफ़र के लिए प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं, बैंक पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ देखिए प्लस का निशान आ रहा है, प्लस का निशान आपके में आ रहा होगा या तो एड अकाउंट का आ रहा होगा, तो आपको वहाँ पर प्लस करना है। मैंने पहले ही ऐड कर दिया इसलिए आपको दिख रहा है कि मेरा पेटीएम पेमेंट बैंक वाला बैंक। तो आपको बताना चाहूँगा जो ज़्यादा यूज़ में आपके बैंक नहीं होता है वो यूज़ करने की कोशिश करना। हो सकता है कि पेटीएम पेमेंट बैंक हो आपके पास तो वो वाला ऐड करना, ताकि कोई प्रॉब्लम हो, परेशानी हो तो आप उसको बंद कर सकें, जैसे ईसीएस वाली दिक्कत इसमें आ जाती है। तो अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड वगैरह डाल दीजिए, ब्रांच वगैरह डाल दीजिए, इस तरह से ऐड हो जाएगा। बैंक पर क्लिक करिए, यानी कि जो नाम दिख रहा है आपका जो ऐड हो गया है अकाउंट, उस पर क्लिक करिए ट्रांसफ़र करने के लिए। और जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे वो आपसे पूछेगा कि आप इसमें अमाउंट डालिए। तो देखिए अकाउंट नंबर आपका आ जाएगा और अकाउंट नंबर जो है उसके नीचे एंटर अमाउंट जितना आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसको एंटर यहाँ पर कर दीजिए। जितना भी अमाउंट आपको Dhani Pay wallet general balance जो है वहाँ से बैंक में ट्रांसफ़र करना है। तो मान लीजिए मेरा तीन सौ है तो मैं तीन सौ ही पूरा ट्रांसफ़र करने जा रहा हूँ। तो अब ये धानी का जो चार्ज है वो इसमें लग जाता है दस रुपये, सीधे दस रुपये लग रहा है। लेकिन उन्होंने बोला है जो प्रोसेसिंग फ़ीस है उनकी 2.75 है, इससे हायर आप भेजेंगे यानी कि ज़्यादा अमाउंट भेजेंगे तो जो भी अमाउंट होता है उसका 2.75% चार्ज ये लगा लेते हैं। तो आपको नीड है, ज़रूरत है तभी भेजना, नहीं तो इनका जो कार्ड है फ्री वाला, लाइफ टाइम फ्री वाला, उसे एक्टिवेट करके आप उससे ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपके जनरल बैलेंस अकाउंट कट जाएगा। और ज़रूरत है आपके बैंक ट्रांसफ़र में तो ये ऑप्शन अपना सकते हैं। उसके बाद ये आपको कंटिन्यू करना है, यानी कि अगर आपके बैंक में भेजना ही है आपको तो यहाँ पे ट्रांसफ़र पे क्लिक करेंगे तो ट्रांसफ़र हो जाएगा विद चार्ज, यानी कि जो इनका चार्ज लग रहा है उससे। लेकिन एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा, ट्रांसफ़र तो हो जाएगा अकाउंट में, लेकिन आपको बताना एक चीज़ ये चाहूँगा कि जो ये एसएमएस आप देख रहे हैं कि जो मैंने अपने नाम का धानी वॉलेट में ऐड किया है, ये बेनिफिशरी जो मैंने ऐड किया है इसके 30 मिनट बाद या फिर एक घंटे बाद, 30 से एक घंटे के बाद ही ये ट्राई करना, क्योंकि वो थोड़ा सा टाइम ले लेता है Dhani App में आपका अकाउंट अपडेट होने के लिए। उसके बाद आप भेजेंगे तो हो जाएगा। तो इस वीडियो फिलहाल इतना ही। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना।